हम दर्शकों को सूचित करना चाहते हैं कि ये वीडियो आपको विचलित कर सकता है हमारा मकसद किसी की भावनाओं को ठेस पहुचाना या आहत करना नहीं है हम सिर्फ आप तक खबर पहुचाना चाहते हैं वीडियो के कंटेंट का हम समर्थन नहीं करते यूपी के कानपूर से पिटाई का खौफनाक वीडियो सामने आया है मेट्रो करमचारियों ने चोडी के आरोप में एक यूबक को प्लास्टिक की पाइप से बहरेमी से पीता है कानपूर में भीषन ठंड का मौसम है ऐसे में यूवक की डंडे और प्लास्टिक की पाइप से पिताई की गई है यूवक की पिताई का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल है जिसने भी पिटाई का ये वीडियो देखा आरोपियों के खिलाफ सक्त कारवाय की मांग करता दिखाई दिया पुलिस अधिकारियों ने वाइरल वीडियो को संग्यान में लिया है कानपूर में मेट्रो पर योजना के तहत निर्मान का काम चल रहा है इस दोरान मेट्रो कर्मचारियों की गुंडई और दबंगई भी देखने को मिल रही है नौबस्ता थाना श्वेत्र इस्थित फूल मंडी के पास मेट्रो के पिलर खड़े किये जाने का काम चल रहा है शुक्रवार को देर रात मेट्रो कर्मचारियों ने सरिया चोरी का आरोप लगा कर एक यूवक को प्लास्टिकी पाइप और डंडो से पिटाई कर दी बेरहमी से पीटने के बाद उसे छोड़ दिया गया लेकिन कर्मचारियों ने उसे पुलिस के हवाले नहीं किया वाइरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि मेट्रो कर्मचारी सर्द रात में किस तरह यूवक को पीट रहे हैं यूवक जमीन पर गिर जाता है हाथ जोड़ता है कि मत मारो मैंने चोरी नहीं की इसके बाद भी उसे बेरहमी से पीटा जा रहा है पिटाई के दौरान किसी ने ये वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर वारिल कर दिया है नोबस्ता पुलिस का कहना है कि थाने में चोरी की सूचरा नहीं मिली है इसके साथ ही मार खाने वाला यूवक भी थाने नहीं आया है वारिल वीडियों को संग्यान मिले कर इसकी जाच की जा रही है युवक की पिटाई करने वालों और पीडित युवक की तलाश की जा रही है